नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि community health training programme NIOS का बहुत ही इम्पोर्टेंट ट्रेनिंग प्रोग्राम है और हमारे पास में जो तीन सब्जेक्ट अलग अलग हैं उनमें से ख़ास तौर से रोगों से बचाव एवं आपातकालीन स्थितियों का प्रबंधन जो आपका 451 कोड नंबर है, आज प्रैक्टिकल के संदर्भ में इसमें हम बात करेंगे। और स्पेशल प्रोग्राम भी आज आपके लिए है, आपातकालीन स्थिति, तत्काल प्राथमिक चिकित्सा व हड्डी फ्रैक्चर्स। और आप जानते हैं कि ये प्रोग्राम क्यों इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आपातकालीन स्थिति कहीं भी जब पैदा हो जाती है तो बहुत मुश्किल होता है उसको संभालना, और वो साधारण आदमी जो है उसको संभाल नहीं सकता, तो फिर उसे कौन संभाल सकता है। इन सारी चीज़ों की जानकारी अधिक से अधिक किसको हो सकती है, तो एक ही जवाब आता है, वो है हमारा कम्युनिटी हेल्थ वर्कर, जिसको ये नॉलेज होती है। वो बेहतर तरीके से प्राथमिक चिकित्सा दे पाते हैं और आपातकालीन स्थिति को हैंडल करके, यानी उनका प्रॉपर मैनेजमेंट करके हॉस्पिटल तक रेफ़र करने का काम ये लोग करते हैं, जो जीवन का सबसे महत्वपूर्ण काम है। तो आज स्टूडियो में हमारे साथ डॉक्टर एस एन अग्रवाल जी मौजूद हैं। आप M B B S, M S, ortho specialist in Russian technique, JP hospital Agra से। मैं उनका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियो में।
Thank you thank you Sharma thank you thank you थैंक यू.
और आज हम डॉक्टर एस एन अग्रवाल जी के साथ जो बातचीत करने जा रहे हैं, ख़ास तौर से हम बात करेंगे कि जब भी कोई भी आपातकालीन स्थिति, जो रोड एक्सीडेंट होता है या किसी तरह का घर में कोई मिस हैपनिंग हो जाती है जिसमें अक्सर लोगों की हड्डियां टूट जाती हैं, तो अब हड्डियां थोड़ी नहीं टूटती हैं, अब कॉम्प्लेक्स फ्रैक्चर्स हो जाते हैं, यानी कि मल्टीपल फ्रैक्चर, बहुत सारे एक ही हड्डी में फ्रैक्चर हो जाना, इसको हम कॉम्प्लेक्स फ्रैक्चर के नाम से जानते हैं। तो हम इस पर विशेष रूप से बातचीत करेंगे। हम सबसे पहले आपको बताएं कि ये देखिए आपातकालीन स्थिति किस तरह से बनती है। रोड पे आप जा रहे हैं कहीं अचानक और किसी के सामने से कोई क्रॉस कर रहा है, अचानक कोई भी दुर्घटना, और उस दुर्घटना की स्थिति में जो स्थिति आती है उसको हम आपातकालीन स्थिति कहते हैं। तो वैसे आपको ये जानकारी है ऑलरेडी, क्योंकि हम आपको इससे पहले प्राथमिक चिकित्सा की जो जानकारी दी है आपातकालीन स्थिति के दौरान, उसमें हमने इसकी आपसे बातचीत की है। तो थोड़ा-थोड़ा हम इसको ब्रीफ में लेकर चलेंगे और हमें मेन जो बातचीत करनी है वो कॉम्प्लेक्स बोन फ्रैक्चर की बात करनी है। तो चलिए हम थोड़ा सा ही बता देते हैं आपको प्राथमिक चिकित्सा के उद्देश्य क्या हैं। प्राथमिक चिकित्सा कब की जाती है ये आपको समझ ही आ गया है। जब कभी कोई भी इस तरह की इंसिडेंट होता है तो उसमें घायल व्यक्ति को जान बचा करके उसको फर्स्ट एड दे करके हॉस्पिटल तक रेफ़र करना, जो मतलब डॉक्टर से पहले की जो प्रक्रिया है वो एक हेल्थ वर्कर या कोई सामान्य जन करता है, वो प्राथमिक चिकित्सा कहलाती है। इसमें घायल व्यक्ति की जान को बचाना, बिगड़ी हालत से उसे बाहर निकालना, तबीयत में सुधार करना या कोशिश करना, ये जो है इसका उद्देश्य होता है। और प्राथमिक चिकित्सा के सिद्धांत जैसा कि आप पहले भी अपने पहले वीडियो में आप देख चुके हैं, तो हम उसकी बात ज़्यादा नहीं करेंगे कि आप सांस की जांच करें, एबीसी नियम का पालन करें, उसे कहाँ का चोट लगी है इसको देखें। घायल व्यक्ति को निश्चित रूप से सदमा लगता है जब भी कोई एक्सीडेंट हो जाता है, तो उसे समझाएं, सांत्वना दें इसके विषय में। यदि व्यक्ति बेहोश हो गया है तो उसको होश में लाने की कोशिश करेंगे। यदि कोई हड्डी टूट गई है तो सामान्य आदमी ऐसे ही पकड़ लेता है, लेकिन जो हेल्थ वर्कर है आपको अच्छी जानकारी होनी चाहिए। यदि किसी की हड्डी टूट जाती है तो उसकी स्थिति क्या हो सकती है, तो आप जांच करें हड्डी कहाँ से टूटी है, उसको उसी हिसाब से आप ठीक रखने की कोशिश करें, सीधा करने की कोशिश करें, उसे कम से कम दर्द हो ऐसी कोशिश करें और जल्दी से जल्दी उसको फर्स्ट एड दे करके अस्पताल पहुंचाने की कोशिश करें। कई बार क्या होता है कि श्वास नली की जांच करनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ए बी सी जो फर्स्ट एड का नियम है, ए का मतलब एयरवे, श्वास नली की जांच। बेहोशी के बाद कई बार ऐसा होता है कि मुंह की जो अंदर जो जीभ है, जिह्वा, वो पीछे गले के भाग में जो है पलट जाती है, तो इससे श्वास नली ब्लॉक हो जाती है। तो देखें मुंह खोल करके कहीं ऐसा तो नहीं है। श्वास नली की जांच ठीक से करें, यदि ऐसा है तो उंगलियों की मदद से उसे बाहर भी आप जीभ को थोड़ा खींच सकते हैं और ये सुनिश्चित करना कि उसमें किसी प्रकार की कोई रुकावट नहीं है। और सेकंड है आपका ब्रीदिंग, सांस की जांच। घायल व्यक्ति की सांस की जांच आप आराम से कर सकते हैं। पहले हम आपको बता ही चुके हैं कि सांस की जांच कैसे करनी चाहिए। सांस नहीं ले रहा है तो माउथ टू माउथ रेस्पिरेशन देने का काम शुरू करें। तीसरी बात जो इम्पोर्टेंट है, सर्कुलेशन यानी रक्त संचार की जांच। घायल व्यक्ति है, निश्चित रूप से जब कोई एक्सीडेंट होता है तो खून बहने लगता है, तो सबसे पहले हम ये जांच करें कि उसका जो चल रही है उसकी पल्स या नहीं चल रही। पल्स के माध्यम से हम जांच कर सकते हैं, पाँच दस मिनट इसमें लगते हैं। और कई बार दिल नहीं धड़क रहा है, हम कान लगा करके सुनने की कोशिश करते हैं, तब भी हम माउथ टू माउथ रेस्पिरेशन देने के साथ साथ उसको सीपीआर देने का काम कर सकते हैं। दो व्यक्ति साथ में होते हैं तो आसानी से ये देने में हमें मदद करता है।
तो प्राथमिक चिकित्सा के समय सबसे बड़ी जो इम्पोर्टेंट बात यहाँ मैं इसको ज़रूर थोड़ा सा आपको बताना चाहूँगा कि आप इन्फेक्शन से बचने की कोशिश करें। आपका कोई इन्फेक्शन ऐसा हो तो उसे इस तरह से उपचारित ना करें कि कहीं उसको भी इन्फेक्शन हो जाए। हाथ आपके स्वच्छ हों तो बहुत बेहतर है, लेकिन ग्लव्स उस समय मिलना मुश्किल होता है क्योंकि एक्सीडेंट तो कहीं भी हो सकता है, इमरजेंसी कहीं भी हो सकती है, तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि सारी चीज़ें उपलब्ध हों, लेकिन स्वच्छता का विशेष ध्यान रखें, ये आपके लिए और पेशेंट दोनों के लिए हितकर है। तत्काल सहायता की आवश्यकता होती है प्राथमिक चिकित्सा देने के साथ साथ, तो जैसे ही कोई एक्सीडेंट हो तो आप प्राथमिक चिकित्सा में वहाँ जो भी आपके पास उपलब्ध है उसके माध्यम से आप कहाँ पट्टी बांध सकते हैं, उसके ब्लड को निकल रहा है, जो बह रहा है उसको रोकना बहुत ज़रूरी है, उसको कैसे आप रोक सकते हैं और कैसे मदद कर सकते हैं, ये आप कीजिए। आ, ये ट्रेनिंग आपको आ, जैसा कि पहले भी आ, बताया गया है वीडियो में कि कैसे दी जाती है। आ, बड़ा प्रशिक्षण इसका ठीक से लेना चाहिए। मैं समझता हूँ कि जो भी हेल्थ वर्कर हैं उनको प्रशिक्षण लेना ठीक से बहुत आवश्यक है। आ, आप उसको कैसे फर्स्ट एड देंगे, कैसे आपको स्ट्रेचर है तो उसको अवेलेबिलिटी कराएंगे, एम्बुलेंस को कॉल करेंगे, एम्बुलेंस में उसको ठीक से मैनेज कराएंगे, और यदि आपको टाइम भी है तो अच्छी जानकारी के साथ आप उस एम्बुलेंस के साथ घायल के साथ जाएं। जैसे कि आप पिक्चर में देख भी सकते हैं कि इमरजेंसी में पहुंचाने से पहले पेशेंट के साथ किस तरह से उस जो एम्बुलेंस में सुविधाएं हैं उनको सांस लेने में दिक्कत हो रही है तो उसके लिए आप एम्बू बैग वगैरह लगा सकते हैं, एयर ऑक्सीजन की उसमें व्यवस्था होती है, साथ ही या ड्रिप देने की आवश्यकता है तो वो काम भी आप आसानी से कर सकते हैं। प्राइवेट हॉस्पिटल्स हो या गवर्नमेंट हॉस्पिटल, आप सभी में जा जो भी आसपास नज़दीक अस्पताल हो उसमें आप कैसे ले जाएं, एक एक स्टेप आपको क्लियर पहले वीडियोज़ में किया गया है, तो ये हमने दिखाया है कि कैसे उसको उठाना है। अब हम सबसे जो इम्पोर्टेंट, जो ख़ास तौर से आज के हमारे इस प्रोग्राम का लक्ष्य है, जो स्पेशल प्रोग्राम है, multiple fractures bones and special techniques. तो मैं सबसे पहले डॉक्टर साहब का स्वागत करते हुए एक बार पुनः मैं कहना चाहूँगा कि डॉक्टर साहब, हमारे यहाँ जैसा कि अभी आपने बताया भी, रशियन टेक्निक की हम बात जो कर रहे हैं इसमें, तो इंडिया में रशियन टेक्निक कब से हमारे यहाँ लागू हुई?
जी बिल्कुल बिल्कुल। ये पूरी दुनिया में 1990 से शुरू हुई, जो अमेरिका में, यूरोप में, सारे कंट्रीज़ में धीरे धीरे करके हिंदुस्तान में शुरू हुई। तब से लगातार सारे कंट्रीज़ में यूज़ हो रही है और बहुत विशेष परिस्थितियों में हम लोग इससे उपचार करते हैं।
कभी कभी जो जैसा डॉक्टर चौहान ने बताया, जो एक्सीडेंट होते हैं उसमें बहुत सारी बोन का हिस्सा ऑन the site निकल जाता है या बोन खुल जाती है, घाव हो जाते हैं, उन फ्रैक्चर को कन्वेंशनल प्रोसीजर से मैनेज करना बहुत मुश्किल काम है। तो उसके लिए जो रशियन टेक्निक है, जिसको इलिजारोव टेक्निक बोलते हैं, इलिजारोव टेक्निक उन साइंटिस्ट के नाम से है जिन्होंने इसको इन्वेंट किया रशिया में। उन स्थितियों में क्योंकि हमारी हड्डियाँ एक बार खुलने के बाद उनको जोड़ना या उसमें मवाद ना पड़े या कोई पैर हमें काटना ना पड़े, उसके लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है। फर्स्ट एड के बाद जैसा डॉक्टर चौहान ने बताया, सारा जब हीमोडायनामिकली पेशेंट फिक्स स्टेबल हो जाता है, उसके बाद किसी भी ज़रिए से उस हड्डी को वहीं की वहीं स्टेबलाइज करते हैं। वो फिक्सेटर किसी भी तरह का हो सकता है। उसका सर्कुलेशन मेंटेन करते हैं, उसकी हाइजीन देखते हैं। हाइजीन मीन्स लोकल कोई कंटामिनेशन वगैरह तो नहीं है, सारा सलाइन से वॉश करते हैं। जब ये स्टेबल हो जाता है पेशेंट और वूंड थोड़ा सा ठीक हो जाता है, तो उस स्थिति में हम इलिजारोव टेक्निक से उसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं।
जी। डॉक्टर साहब, आपने बहुत ही सुंदर तरीके से बताया कि ये जो टेक्निक है वो रशियन टेक्निक है और बहुत इम्पोर्टेंट टेक्निक है।
जी।
इस टेक्निक में हम आज यहाँ अपने इंडिया में इलाज कर रहे हैं और बहुत सक्सेसफुली इलाज कर रहे हैं।
जी जी जी। जी। जी जी जी।
तो डॉक्टर साहब, क्या मतलब जैसे हमारे पास में पेशेंट आते हैं तो उस पेशेंट की जो स्थिति होती है वो काफ़ी नाजुक होती है और लोग उसको उठा करके लाते हैं, ब्लड भी बह रहा होता है।
जी। जी जी। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो कई बार क्या होता है कि उसकी जो हड्डी है वो वहीं एक्सीडेंट वाले जो प्लेस है उसी पे रह गई या निकल जाती है या टुकड़े हो जाते हैं, बहुत छोटे छोटे टुकड़े हो जाते हैं, काफ़ी बड़ा गैप भी आ जाता है।
जी। जी।
तो क्या हमारे जो हेल्थ वर्कर्स हैं उनको ये आप बताना चाहेंगे कि यदि बड़ा एक्सीडेंट हो जाता है और लोगों की हड्डियाँ जो बिल्कुल निकल जाती हैं या उनके टुकड़े ही निकल जाते हैं, बहुत ज़्यादा कई जगह वो फ्रैक्चर्ड हो जाते हैं, तो वो चाहे हाथ का हो चाहे पैर का हो चाहे वो कहीं का हो, तो हम उसका किस तरह से हमारे पास आने के बाद हम उसका ट्रीटमेंट करते हैं।
बिल्कुल ठीक। आमतौर पे जब हड्डी बाहर निकल जाती है तो जो रिकमेंडेशन ये है कि आप उस हड्डी को उठा के उसमें दोबारा से ना रखें घाव के अंदर, क्योंकि वो जुड़ने की संभावना लगभग ज़ीरो परसेंट रहती है और उससे इन्फेक्शन के चांस और बढ़ जाते हैं। तो जितने भी टुकड़े हैं जो निकल गए हैं उनको दोबारा से किसी भी तरीके से वॉश करके या किसी तरीके से उसको हम वहाँ ना रखें। जितने निकल गए उनको निकल जाने दें, जो बचा हुआ उस हिस्से को हम स्टेबलाइज करें, जो भी आपके पास साधन हो उससे, और उसको कवर करने की कोशिश करें। कोई अगर स्टरलाइज चीज़ है तो, अगर सलाइन है या कुछ और है उससे वॉश करें जिससे कंटामिनेशन ना हो, जो बची हुई हड्डी है जिससे हम बचा सकें, पैर को बचा सकें। टारगेट ये रहना चाहिए उसमें। बाकी आगे का जो प्रोसीजर है, जो प्रोसीजर है हड्डी को बचाने का या पैर को बचाने का, वो एक प्रोसेस है, वो जिस स्टेप बाय स्टेप हम लोग करते जाते हैं उसको। जो हड्डी का इसका बच गया है उसको प्लास्टिक सर्जन की मदद से कवर कराते हैं उस पैर को। उसके बाद उसमें फिक्सेटर लगा के, जिसको इलिजारोव एपरेटस बोलते हैं और रिंग एपरेटस भी बोलते हैं, उसको लगा के जो हड्डी बची हुई है उससे हम लोग ग्रो करते हैं उस हड्डी को, क्योंकि सामान्य परिस्थितियों में अगर छोटा गैप होता है तो हमारे पास बॉडी में कुछ जगह ऐसी हैं, कमर के पास हड्डी निकाल के उसमें डाल सकते हैं, पर जब गैप बहुत बड़ा होता है तब उसमें इतनी हड्डी नहीं होती शरीर में कि जो हम उसमें फिल कर दें। उस स्थिति में इलिजारोव टेक्निक का इस्तेमाल किया जाता है। इलिजारोव टेक्निक से वो हड्डी को धीरे धीरे ग्रो करके उस जो जगह आपकी हड्डी है नहीं, उस जगह हड्डी को ला के पास उसको जोड़ने की कोशिश की जाती है। ये पूरी टेक्निक रहती है जिसको कंपाउंड फ्रैक्चर हम बोलते हैं उनमें। बाकी बहुत सारे प्रोसीजर हैं जिसमें हम इस्तेमाल कर सकते हैं इसको इलिजारोव को। पैरों में, बच्चों के में हड्डियों को नहीं जुड़ना, कंजेनिटल एनोमलीज में होना, या पैरों का टेढ़ा होना, बहुत सारे आजकल प्लास्टिक सर्जन यूज़ कर रहे हैं इसको, जहाँ हड्डी खाल नहीं होती, स्किन लॉस हो गया बहुत सारा, उसमें उसको स्ट्रेच करके स्प्रेडिंग करते हैं बेसिकली। दूसरी जगह से खाल लेकर लगाने की ज़रूरत वहाँ नहीं होती। जहाँ ये प्रोसीजर शुरू हुआ दुनिया में, वहाँ वो लोग बहुत सारे यूज़ इसके कर रहे हैं कैंसर में। विशेष तौर पर ये उनको, उन्होंने देखा कि अगर हम किसी चीज़ को ग्रो कर सकते हैं तो क्या उसकी ग्रोथ को रोक सकते हैं क्या। अभी वो एक्सपेरिमेंटल स्टेज में है अभी, क्योंकि मैं बहुत दिन से वहाँ उस इंस्टीट्यूट में गया नहीं, मुझे जानकारी ज़्यादा नहीं है कि वो किस स्टेज पे पहुँच गए वहाँ, पर बहुत एडवांस टेक्निक है और पूरी दुनिया में इसको बहुत अप्रिशिएट किया जाता है। तो मेरा अपना मानना ये था कि सारे लोग इसका लाभ लें इस टेक्निक का।
बिल्कुल डॉक्टर साहब, आपने बहुत ही बढ़िया तरीके से बताया है इलिजारोव टेक्निक, ये जो बहुत ही इम्पोर्टेंट टेक्निक है और इसके बहुत सारे लाभ भी हैं।
जी।
आ, हम देख सकते हैं मल्टी फ्रैक्चर्ड जो ये इसमें दिखाए गए हैं, जो बोन के इसमें हम देखें जो अगर तो कुछ इसमें सीधे सीधे बोन को दर्शा रहे हैं जिसमें ये एक्सरे लिए गए हैं एक्सरे के माध्यम से।
जी जी जी। जी जी।
और ये जो जो बोन के साथ ही जो टेक्निक फिक्सेटर्स जो लगाए गए हैं, इनको बोन को बढ़ाने के लिए लगाए गए हैं या इसी तरह से उनको कवरअप करने के लिए लगाए गए हैं, इसके बारे में आप बताइए।
सिंपल फ्रैक्चर में भी जहाँ कन्वेंशनल प्रोसीजर यूज़ नहीं होते, कन्वेंशनल प्रोसीजर से मेरा कहना है कि जहाँ प्लेट नहीं लगा सकते, यहाँ जहाँ प्लेट लगानी तो बहुत सारा हार्डवेयर यूज़ होता है। हार्डवेयर जितना आप लगाते जाते हैं बॉडी के अंदर, इन्फेक्शन के चांस उतने ही ज़्यादा बढ़ते जाते हैं। दूसरा, जो नेल नहीं कर सकते या प्लास्टर नहीं लगा सकते या और जो तरीके हैं उनको नहीं कर सकते, उन स्थितियों में हम इलिजारोव टेक्निक का बड़े सफलतापूर्वक इस्तेमाल कर सकते हैं और उसके रिजल्ट कई गुना और कम खर्चे में विदाउट कॉम्प्लिकेशन पॉसिबल है।
बिल्कुल, जैसा डॉक्टर साहब आपने बताया कि ये बहुत ही कम खर्चे में भी पॉसिबल है। अभी एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड ये एक्सीडेंटल केस है जिसमें कि ये पिक्चर में हम देख रहे हैं पैर जो है वो इसमें फिक्सेटर लगा हुआ है। ये एक्सीडेंटल केस है और मुझे लगता है कि ये मेरे ख्याल से तीसरी या चौथी बार इसका ऑपरेशन हो करके इसमें अगेन फिक्सेटर लगाया है जिसको स्थिति ये दर्शा रही है कि एक्सीडेंट काफ़ी हैवी हुआ है ये। और इसकी जो शायद तीसरी ये या चौथी स्टेज जो है, इससे शायद बिल्कुल कंप्लीट आप करने जा रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि इस पर प्रकाश डालने की आवश्यकता ज़रूर होगी, क्योंकि कई बार पेशेंट सोचता है कि अब एक बार हमारे ये फ्रैक्चर हो गया, फिक्सेटर लग गया तो शायद अब ठीक हो जाऊँगा। कई बार दो दो बार हमें तीन तीन बार भी ऑपरेशन करके वो हमें करना पड़ता है। जी।
ये सारा जो प्रोसीजर है स्टेज प्रोसीजर है, सिंगल स्टेज नहीं है। वहाँ हमें प्लास्टिक सर्जन की भी ज़रूरत पड़ती है साथ में, कभी-कभी वेस्कुलर सर्जन भी काम करते हैं इसके साथ, तो वो स्टेप प्रोसीजर है। दूसरा, स्किन ग्राफ्टिंग जो करने के बाद, क्योंकि हड्डी बढ़ाने के लिए या हड्डी जोड़ने के लिए स्किन का इंटैक्ट होना बहुत ज़रूरी है, या कंपाउंड फ्रैक्चर है, तो उन स्थितियों में जब ये स्थिति आती है कि हड्डी पूरी तरह से अब सेफ है, उसमें फिक्सेटर लगाते हैं।
जी।
इस जो एक्सरे में देख रहे हैं आप या जो क्लिनिकल पिक्चर है, उसमें ग्राफ्टिंग हो चुकी है, स्किन की कंडीशन बहुत ख़राब है, तो तब तक ये स्थिति स्टेबल नहीं होती, स्किन की कंडीशन ऑपरेशन करने लायक नहीं होती, तब तक हम लोग ये नहीं करते। इन ऑपरेशनों में मतलब इलिजारोव टेक्निक में बहुत मिनिमल इन्वेजिव प्रोसीजर है, तो स्किन इंसीजन नहीं लगाते, तो स्किन की कंडीशन कभी-कभी कंप्रोमाइज़ भी होती है, तब भी हम इसको सफलतापूर्वक इस्तेमाल कर सकते हैं हर पेशेंट में। इसमें बच्चों में, बड़ों में कोई एज लिमिट नहीं है, किसी तरह का कोई लिमिटेशन नहीं है कि स्किन की कंडीशन क्या है। ज़रा सा कवरेज अगर हमें मिल जाता तो हम लोग सक्सेसफुली किसी पैर को बचा सकते हैं। लिम्ब सेविंग सर्जरी है ये। बाकी सर्जरी में कभी-कभी करने के बाद, इन्फेक्शन होने के बाद, या प्लेट इन्फेक्ट होने के बाद, या कभी-कभी गैप होने के बाद, पस आने के बाद, उसके बाद भी हम लोग इस टेक्निक को यूज़ करते हैं और काफ़ी सफल टेक्निक है। पूरी दुनिया में अभी कोई इस चीज़ का कोई सब्सटीट्यूट या कोई नई टेक्निक डेवलप नहीं हुई है।
नहीं आई। आ, बिल्कुल बहुत ही इम्पोर्टेंट टेक्निक ये है डॉक्टर साहब, और मैं अपने सभी Community Health वर्कर्स को ये बताना चाहूँगा और विश्वास भी दिलाना चाहूँगा कि यदि इस तरह के केसेज होते हैं तो कहीं हेजिटेट होने की आवश्यकता नहीं है। आज हमारे पास ऐसे ट्रीटमेंट हैं, ऐसी टेक्निक्स हैं जिनके माध्यम से हम डेफिनेटली बहुत बड़ा ये जो भी गैप हुआ है हमारा, इसको हम फिलअप कर सकते हैं और ज़िंदगी में हम आगे बढ़ सकते हैं पहले की तरह। कई बार जैसे डॉक्टर साहब ने बताया कि यदि पैर छोटा हो जाता है, बोन उसमें छोटी हो जाती है, तो उसको फिक्सेटर के माध्यम से उसको जोड़ करके और थोड़ा-थोड़ा आगे बढ़ा करके उस टेक्निक के माध्यम से उसमें हालांकि थोड़ा समय लगता है और उसको पूरा किया जाता है और हड्डी को फिर दो पुनः जोड़ दिया जाता है। काफ़ी एक लगभग उसी तरह की स्थिति आ जाती है। हालांकि ओरिजिनल होने में तो थोड़ा सा लगता ज़रूर है, लेकिन स्थिति वैसी आ जाती है, आसानी से पता नहीं लग पाता। तो कहीं भी इस तरह की कहीं हेजिटेशन होने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल बताने की ज़रूरत है। आपको जानने की भी ज़रूरत है कि आपके नियर बाई जो हॉस्पिटल्स हैं उनमें किस तरह की ये टेक्निक्स अवेलेबल हैं और कहाँ बेहतर ट्रीटमेंट होता है। तो आप निश्चित रूप से ये आपको जानना ज़रूरी भी है, क्योंकि आपके उसमें जॉब चार्ट में अवेलेबल है कि आपको पता होना चाहिए कि हमारे एरिया में कितने हॉस्पिटल हैं, कहाँ कहाँ कौन कौन से वो हॉस्पिटल हैं, किस तरह की प्रॉब्लम्स होने पर उनको हम वहाँ रेफ़र कर सकते हैं। इवन यदि वहाँ आपके कॉन्टैक्ट्स हैं तो और भी बहुत अच्छा है। तो ये सब आपको निश्चित रूप से आना चाहिए। और इसी तरह से आप देखिए पिक्चर में ये काफ़ी जो बोन्स हैं इसमें फिक्सचर लगे हुए हैं और इस तरह की पोजीशन है जिसमें कि बड़ा बड़ा गैप भी है। आप देखेंगे ये मेरे ख्याल से पैरों के ही हैं, लिम्स वाले फ्रैक्चर्स ये हैं जिनको आप देख रहे हैं। एक्सरे के माध्यम से आप देख सकते हैं, एक्सरे किए हुए हैं। साथ ही ये देखिए ये एक बड़ा अलग ही तरह का केस है ये। डॉक्टर साहब इस पर प्रकाश डालेंगे मेरे ख्याल से।
ये ये इस ये एक बच्चे का एक्सरे है जिसमें कि पस पड़ गया था उसकी हड्डी में, तो हड्डी का कई सारा हिस्सा निकलना निकालना पड़ा गलने के बाद।
जी
तो अल्टीमेट ये स्थिति आई, उसको धीरे धीरे करके हम लोगों ने रीशेप किया, उसकी लेंथनिंग की। एक बार में एक लिमिट है हड्डी को बढ़ाने की, अनलिमिटेड लेंथ नहीं बढ़ा सकते, तो इसका स्टेप बाय स्टेप हम लोग ट्रीटमेंट कर रहे हैं। इससे पहले जो आपने एक्सरे देखा उसमें हम लोग दिखा रहे हैं कि वो जांघ की हड्डी है और उसमें बहुत सारा गैप आ गया था। जब एक्सीडेंट हुआ तो ऑन the site उसका बहुत सारा हिस्सा गायब हो गया हड्डी का। उसको धीरे धीरे करके हम लोगों ने ग्रो किया। जब वो बराबर होगी लिम्ब लेंथ, लिम्ब लेंथ बराबर दूसरे पैर नॉर्मल पैर के बराबर, तो किसी भी ज़रिए से आप फिक्सेटर से भी जोड़ सकते हैं, नहीं तो आजकल बहुत सुगम तरीके हैं, इंटरलॉकिंग नेल्स आ गए हैं बहुत अच्छे अच्छे, वो डाल सकते हैं आप। अगर सारा क्लोज है तब स्किन कंडीशन ठीक है, पेशेंट स्टेबल है, नॉन इन्फेक्टिव है, तो आप कर सकते हैं।
डॉक्टर साहब इसमें जैसा आप बता रहे हैं कि बहुत कई बार पस पड़ जाता है, कई बार बड़ा इन्फेक्शन हो जाता है, तो मेरे ख्याल से बड़ी भारी दिक्कत भी हो जाती है और इन्फेक्शन होने के चांसेस कब कब बहुत ज़्यादा होते हैं।
जी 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 जी
और मेरे ख्याल से हेल्थ वर्कर को भी ये जानना बहुत ज़रूरी है कि जब वो वहाँ से उसको एक्सीडेंटल प्लेस से उठाता है तो किस तरह की चीज़ें जो है उसे ध्यान रखनी चाहिए मेरे ख्याल से।
बिल्कुल। जहाँ तक एक्सीडेंट में इन्फेक्शन होने की बात है तो उस टाइम तो कोई भी चीज़ ऐसी आपको लगती है, मिट्टी है या कोई गंदगी है, और जो आप हटा सकते हैं ईजिली, तो उसको ज़रूर हटा देना चाहिए। जितनी सफाई आप रख सकते हैं वहाँ रखिए। कंपाउंड फ्रैक्चर में अगर पानी आपको लगता है, कुछ भी चीज़ इतनी गंदी है कि पानी से धो सकते हैं आप, वॉश करें उसको, सलाइन तो बेस्ट है, पर जो दे सकते हैं आप उस टाइम गंदगी को साफ़ रखें, उससे आप बहुत सारी चीज़ें सेव करेंगे।
जी।
आगे की उसकी क्या रहेगा उस लिम्ब के बारे में, वो आपके ऊपर बहुत सारा डिपेंड करता है उस टाइम। उस लिम्ब की पोजीशन ठीक से रखें, लिम्ब को ज़्यादा टेढ़ा मेढ़ा या हिलने ना दें, कुछ भी चीज़ से, जैसे फर्स्ट एड में बताया डॉक्टर चौहान ने, किसी भी तरीके से उसको स्टेबलाइज कर दें, जिससे कि जो आर्टरीज़ हैं या मसल हैं उसकी और टीयर ना हो और फर्दर डैमेज ना हो। मेरा एक मैसेज था सब लोगों को, कभी भी लिम्ब एम्पुटेशन मीन्स जिसको हम कहते हैं पैर को निकाल दें या हाथ को निकाल दें, उस स्थिति में एक बार ज़रूर कोई अगर आपके आसपास कोई स्पेशलिस्ट है इस विधि का, उससे ज़रूर संपर्क करें। निकालना इकोनॉमिक हो सकता है क्योंकि आर्टिफिशियल लिम्ब सस्ता है, पर वो बार बार आपको चाहिए होता है, नेचुरल लिम्ब नेचुरल होता है। तो हमारी जो टारगेट है वो ये रहती है जो भी लिम्ब है उसको सेव करें। और ये एक तरह से लिम्ब सेविंग सर्जरी है। कभी कभी हमारे पास कोई इम्प्लांट ऐसा नहीं होता, कंपाउंड फ्रैक्चर में लगा दें या बहुत सारा ट्रॉमा है या बहुत सारे टुकड़े हो गए हड्डी के, वहाँ किसी चीज़ से फिक्स कर दें, ऐसा कोई इम्प्लांट अवेलेबल नहीं है अभी तक। जब आएगा तब देखेंगे, पर अभी आज की डेट में it is a best for that.
Ji doctor साहब, बहुत इम्पोर्टेंट बात आपने बताई। और अभी एक इस पिक्चर में हम देखें कि ये जो ये भी स्पेशल केस के रूप में है, किस तरह का ये?
ये जो एक्सरे है वो एक बीमारी होती है सीपीटी, जन्मजात बीमारी है जिसमें बच्चे की हड्डी टूट जाती है तो वो जुड़ती नहीं है।
जी। जी।
अभी तक कोई सफल उपचार दुनिया में नहीं आ पाया है सिंगल, जिसको हम कहें कि भाई ये अगर है बीमारी तो ये उपचार इसका कर दिया जाए। तो उसमें एक जो बेस्ट अभी जो चल रहा है इलिजारोव टेक्निक है, जिससे ये टुकड़ा निकाल दिया जाता है और उसको धीरे धीरे करके हम ग्रो करते हैं, बोन को जो गैप आ जाता है, और जोड़ने के भी उसी ऑपरेटर से कोशिश करते हैं। दूसरी जो पिक्चर है उसमें बच्चे के पैर टेढ़े हैं, एक लिमिट में एक एज तक तो हम लोग प्लास्टर करते हैं जिससे पैर उसके सीधे कर दिया जाए। इस ये भी एक कंजेनिटल बीमारी है, टेलीपीज इक्वाइनोवेरस, जो भारत सरकार के अभी प्रोग्राम जो आयुष्मान चल रहा है उसमें काफ़ी ज़्यादा उसको मदद दे रहे हैं ऐसे बच्चों को। तो उसमें पैर पैर प्लास्टर से सीधे किए जाते हैं। अगर उससे आप लेट हो जाते हैं या रिकरेंस होती है उस केस में फिर ये इलिजारोव टेक्निक से आप बढ़िया से रिजल्ट ले सकते हैं, जिसमें कोई इन्वेजिव प्रोसीजर नहीं है, कोई काट पीट या चीरा या इस तरह की चीज़ें नहीं करते हैं, काफ़ी सुगम है और पैर को आप नॉर्मल स्थिति में ला सकते हैं।
तो ख़ास तौर से ये उन लोगों के लिए बहुत ही बढ़िया मैसेज है, जैसे बच्चों के जन्मजात इस तरह की प्रॉब्लम्स हैं या जिनके हाथ पैर टेढ़े हुए हैं, उनके लिए भी निश्चित रूप से इसका फ़ायदा मिल सकता है और उन्हें करेक्ट टेक्निक और एक करेक्ट हॉस्पिटल तक, करेक्ट जो हमारे एक्सपर्ट्स हैं या स्पेशलिस्ट हैं उनके पास तक पहुंचने की आवश्यकता है, जो कि हेल्थ वर्कर सबसे ज़्यादा बढ़िया से मदद कर सकते हैं उस कम्युनिटी की जो वहाँ आसपास उनके है।
बिल्कुल। जी।
तो नेक्स्ट हम बात करते हैं डॉक्टर साहब, ये भी एक स्पेशल केस है दिल्ली में अभी अभी हमने विजिट किया था, एक बहुत हैवी एक्सीडेंट हुआ था इनका और ये डॉक्टर ग्लेडविन त्यागी हैं जो ये उनके सर्जन हैं, इनको सर्जरी करके इस स्टेज तक ये लाए हैं।
जी। जी। जी।
तो पीछे इनसे बातचीत हुई थी हमारी।
जी जी जी।
बहुत आजकल मुझे लगता है कि जितने एक्सीडेंट हमारे होते हैं उनमें बहुत ज़्यादा केसेस ऐसे हो जाते हैं कई बार जो बहुत कॉम्प्लेक्स होते हैं या बहुत परेशानी वाले होते हैं। तो लेकिन मज़े की बात यह है कि इनको उठा के लाने में जो हेल्थ वर्कर हैं उन्होंने पूरी मदद की और टाइम से हॉस्पिटल पहुंचाया। ब्लड को रोकने की उन्होंने काफ़ी कोशिश की, लेकिन उस स्टेज तक पहुंचते पहुंचते मेरी डॉक्टर त्यागी जी ने इस केस को संभाला और ये भी ठीक से इसको हैंडल कर पाए। आ, हम इससे पहले कि जो हमारे जैसे बहुत सारी जब प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, देखिए योग सभी में फ़ायदेमंद है, व्यायाम हमें करना चाहिए और ख़ास तौर से जब हमें हड्डी की प्रॉब्लम हो जाती है तब डॉक्टर्स के द्वारा व्यायाम बताया भी जाता है। इस जी जी।
डॉक्टर चौहान, मैं एक बात बोलूँगा बीच में। आजकल ऑटो इम्यून डिजीज़ बहुत हो रही हैं और स्पेशली ऑर्थोपेडिक्स में जो है रूमेटोलॉजी, जो एक नई ब्रांच डेवलप की है, जो मेडिसिन की भी है और इम्यूनोलॉजी की भी है। मुझे लगता है कहीं ना कहीं हमारी बॉडी से ओरिजिनेट होती है, वो जो हमारे बॉडी के सेल अपने ही सेलों को डैमेज करना शुरू करते हैं, या ओरिजिन वहाँ से शुरू होता है। और कहीं ना कहीं हमें ढूंढना पड़ेगा कि योग या किसी विधि से, क्योंकि कोई मेडिसिन ऐसी नहीं है जो उस प्रोसेस को चेक करे।
जी।
उसको हम लोग मॉडिफाई करते हैं, जो भी हमारी ड्रग है, डिजीज़ मॉडिफाइंग ड्रग्स बोलते हैं उसको, तो उसके ज़रिए हम लोग कोशिश करते हैं कि उस प्रोसेस को चेक करें, उस प्रोसेस को रोक नहीं सकते। तो मुझे लगता है कहीं बॉडी में अगर कुछ इस तरह का हो सकता हो योग से, वो इंड्यूस करे हमारी सेल्स को कि वो उसको न बनाए, तो शायद हम इतनी बड़ी बीमारी, दुनिया, यूरोप पूरा, पूरी अमेरिका में ये ऑटोइम्यून डिजीज़ बहुत कॉमन है और बड़ी तेज़ी से बढ़ रही है ये, चाहे वो स्किन डिजीज़ हो, क्योंकि मैं ऑर्थोपेडिक सर्जन हूँ तो मुझे ये मालूम है कि जॉइंट की जो ये डिजीज़ है वो बहुत कॉमन होती है यार, ये यंगस्टर में आजकल हो रही है एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस एंड सब ऑटोइम्यून डिजीज़ है।
जी।
तो उसको रोकने के लिए बड़ा ज़रूरी है कि योग बता, मैं अपने पेशेंट को भी कहता हूँ कि कम से कम प्राणायाम या इस तरह की चीज़ें ज़रूर करें, जो कम से कम आपकी डोज को कंट्रोल रखेगी।
ज़रूर करनी चाहिए, बिल्कुल।
डोज कंट्रोल करना, बॉडी जो लाइफ पैटर्न है वो चेंज करना शायद मुश्किल होता है, पर डोज आपकी कम रहेंगी अगर थोड़ी सी भी आप व्यायाम करते हैं तो। और योग का बड़ा मुझे लगता है रोल है इसमें, और मुझे लगता है आप लोग ज़्यादा बेहतर कर पाएंगे कुछ इसमें, जिससे ये बीमारी भी रुके और जॉइंट डैमेज रुके। बहुत सारा जो पैसा है मरीज का, देश का, जॉइंट रिप्लेसमेंट में खर्च हो रहा है, उसे आप रोक सकते हैं, क्योंकि ये सारी बीमारियां अपने आप हो रही हैं बॉडी से, आप ही की बॉडी आपकी सेल को डैमेज करती है।
बिल्कुल। हाँ डॉक्टर साहब, आपने बहुत ही बढ़िया तरीके से बताया कि योग के माध्यम से बहुत सारी बीमारियों को रोका जा सकता है, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। आ, मैं इससे पहले आ, ये ज़रूर आपको बताना चाहूँगा कि आ, योग के माध्यम से बहुत सारी बीमारियों को जो लाइफ स्टाइल डिजीज़ हैं उनको तो ख़ास तौर से रोका ही जा सकता है।
बिल्कुल।
आ, कई बार इस तरह की चीज़ें हो जाती हैं जैसे किसी को हल्की सी चोट लगी, गिर गए हैं, उनके हड्डी में दर्द हो रहा है, उनका बॉडी का कोई पार्ट जैसे कोहनी कहीं दीवार में लगी या उनका हाथ बाल्टी उठाते में थोड़ा सा उसमें मसल्स खिंच गई, तो ऐसे केसेस में डॉक्टर साहब थोड़ा सा ये प्रकाश डालना भी ज़रूरी होगा कि जो बहुत कम उनको ये कह सकते हैं कि ब्लड भी नहीं निकला, चोट भी लगी, हड्डी में भी थोड़ा दर्द रहता है, तो ऐसी स्थिति में उनके लिए क्या करना चाहिए और कैसे उनको लाभ हो सकता है?
जो इस तरह की चोटें हैं या इस तरह के दर्द हैं, जो हल्की फुल्की चोटें जिसको बोल सकते हैं आप, उसमें एक तो मेरा सजेशन ये है कि कभी भी गर्म पानी से सिकाई ना करें चोट में, वो बर्फ़ से सिकाई करें, वो फर्स्ट एड का भी पार्ट है। जब भी चोट लगती है या ब्लीडिंग होती है तो जितना हो कोशिश करें ठंडे पानी से, ना कुछ अवेलेबल हो तो ठंडे पानी से करें, बर्फ़ हो तो सबसे अच्छा है। दूसरी बात, कुछ पेन किलर ले सकते हैं। तीसरी, उसको स्टेबलाइज करना बहुत ज़रूरी है, तब तक रेस्ट दें तब तक वो टिश्यू हील ना कर जाए। अब बाकी नेचुरोथेरेपी में कुछ खा सकते हैं आप, जैसे आजकल हल्दी का बहुत चल रहा है, अदरक सौंठ ये सब हम लोगों के पुराने टाइम से खाते हैं। रिकमेंडेशन एलोपैथी में नहीं है पर खा सकते हैं, मुझे जो लगता है डाइट में तो खा ही सकते हैं इसको, फूड सप्लीमेंट की तरह खा सकते हैं। एंटी इन्फ्लेमेटरी की तरह बहुत अच्छा काम है और कोई साइड इफेक्ट मेजर नहीं है इसका।
बिल्कुल डॉक्टर साहब, आप बहुत ही बढ़िया तरीके से आपने बताया कि यह कम चोट लगती है या इस तरह का ब्लड नहीं निकलता या हल्की फुल्की कई बार हड्डी में चोट लग जाती है और उनके पेन होता है, तो इस तरह की छोटी मोटी चीज़ें घर पे भी वो लोग कर सकते हैं, उससे उनका लाभ मिल सकता है। अब मैं आपको इतना बताना चाहूँगा कि योग और व्यायाम के माध्यम से भी आप थोड़ा आगे बढ़ सकते हैं। और जैसा कि बताया कि योग के माध्यम से रिसर्च इस तरह की तो नहीं अभी अवेलेबल है, लेकिन फिर भी ये देखा गया है कि बहुत सारी जो लाइफ स्टाइल डिजीज़ हैं उनको काफ़ी कंट्रोल किया है योग ने। तो योग में हम शवासन कर सकते हैं, टी टी के कर सकते हैं, उत्तान पादासन, अर्धहलासन। आप पिक्चर में देख सकते हैं, ये ताड़ासन करेंगे तो वैसे भी जब बॉडी खिंचती है ना तो हमारी जो बोन्स हैं, हड्डियां हैं, उनमें भी खिंचाव होता है, प्रभावित वो होती हैं, ब्लड का सर्कुलेशन में फ़र्क पड़ता है, श्वास प्रश्वास की जो गति है, रेस्पिरेशन रेट, उसमें भी काफ़ी अंतर आता है। त्रियक ताड़ासन करते हैं तो हमारी जो कमर की आसपास की जो मसल्स हैं उनमें भी प्रभाव पड़ता है, बोन्स भी खिंचती हैं। इसी तरह से कटी चक्रासन है, कटी मीन्स कमर का ही मतलब है, कमर को खासतौर से जो लोग फैट ज़्यादा बढ़ता है जिनके कमर पे, तो वो खासतौर से इस आसन को करें। और आसन का मतलब एक चीज़ ध्यान रखिए आप, व्यायाम और योग में अंतर क्या है। आसन जो होता है ना उसमें कुछ सेकंड तक रुकना होता है किसी विशेष पोस्चर में, उसको हम आसन कहते हैं। व्यायाम में कहीं रुकने उकने की आवश्यकता नहीं होती, वो लगातार लगा रहता है। जैसे मान लीजिए दंड बैठक कर रहा है तो वो एक दो तीन चार इस तरह से दंड बैठक वो करता रहेगा। लेकिन आसन में आप देखिए, किसी भी पोस्चर में आप चले जाइए, उस पोस्चर में जब व्यक्ति पहुंच जाता है, मतलब इनिशियल स्टेज से लेकर के उसकी फाइनल स्टेज जैसे ही होगी, तो वहाँ जाकर के वो कुछ सेकंड, चाहे वो तीस सेकंड है, एक मिनट है, यहाँ तक कि तीन घंटे तीन घंटे का जो एक मैक्सिमम टाइम जो माना जाता है आसन के लिए कि तीन घंटे किसी पोस्चर में रुकना सबसे बड़ा बेनिफिट उसका होता है। हालांकि ये पॉसिबल इतना आसानी से नहीं है, तो आधा आधा घंटे भी लोग रुकते हैं। इवन कई बार जगह हम ट्रेनिंग वर्कशॉप में जाते हैं तो देखा है हमने कि वो कहते हैं कि हम सर तीस मिनट तक इस पोस्चर में रुके हैं। तो ये हम कर सकते हैं। और मकरासन है, भुजंगासन है, धनुरासन है, नौकासन है, अर्धमत्स्येंद्रासन बहुत फ़ायदेमंद है, पश्चिमोत्तानासन हम कर सकते हैं। इसी तरह से सूर्य नमस्कार, ये एक इस तरह का ग्रुप है जिसमें कि कोई आसन नहीं करिए, सूर्य नमस्कार आप तीन चक्कर कर लीजिए डेली, तो इसका बड़ा फ़ायदा हो सकता है। प्राणायाम आप करें तो नाड़ी शोधन प्राणायाम बहुत इजी है, भ्रामरी प्राणायाम आप कर सकते हैं, ओम चैंटिंग आप कर सकते हैं। तो इनके माध्यम से आप अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं, स्वस्थ बना सकते हैं और आप अपने आप को पूरी तरह से ठीक रख सकते हैं। मुझे लगता है कि आपको ये जानकारी ठीक से मिली होगी और निश्चित रूप से इसका फ़ायदा आपको हुआ होगा। मैं डॉक्टर साहब का धन्यवाद देता हूँ।
Thank you
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब, आप हमारे स्टूडियो में आए, बहुत अच्छी जानकारी आपने दी।
thank you
नमस्कार, जय हिंद।
नमस्कार, जय हिंद।